नमस्कार मैंओन राग आप देख रहे हैं मेरे साथ बेबाग बात आज बेबाग बात में हमारे साथ हैं गवालिया नगर डिगम के आपर आयुक्त मुकल गुप्ता जी मुकल जी आपका बहुत बहुत अभेननने मुकल जी की चर्चा इसलिए है के लोगों को रोजगार कैसे मिले युवा भे रोजगार बरी संख्या में हैं उनको ऐसा प्रिस्टिक्शन कैसे प्राप्ट हो कि जल्द से जल उनको रोजगार मिल जाए इसके लिए आप पूरी टाकत से लगे हुए हैं कई लोगों को रोजगार दिलबाश चुके हैं और कई लोग प्रिस्टिक्शन जिनको मिल जाएगा मुखल जी जब कोई अधिकार ही होता है तो उसके दिमाग में होता है कि हम डवलपमेंट का काम कर दें हम कुछ ऐसा करें कि नीताओं की निगाहों में आते रहें तरह तरह के काम होते हैं यह क्या है किसा आप रोजगार मिले इसके लिए सरकार अपने करते हैं और इसमें लोगों को रोज़ इसमें को जो समस्या है प्रदेश में तो उस पर काफी है और सरकार इसके लिए कई योजनाएं भी प्रारम की वही है काफी फंडिंग भी कर रहे हैं लेकिन होता ही है कि कई लोगों को इसकी जानकारी नहीं मिल पाती इस पर आपने बाद में बात करेंगे अभी हाली में आपने गॉलियर में सुरुजगार मीरा लगाया जी और तमाम सारे लोगों को सौ से जादा लोगों को तो अंड़ा स्पॉर्ट पर ही आपने नौकरिया लगवाई इसके लिए प्रियास किये जा रहे हैं, जिसके तह़त हम सभी लोगने मिलकर बहुत सारी कमपियों को बला के अभी हमने जो आट कमपनियों को बैलाएlvania जिसमें मालनपूर की और को लोकल बाहर की किंपनियां इंदोर वगए رा की कमपनिया थे उसमें अपने जो हमने कॉशल प्रिश्चर कारीकम के दर्ब जो अपने बिरिवगार युप को प्रिश्चर प्रदान किया था काई प्रैक्टिकल चीजे में जैसे होटल के रिशेप्शन के लिए या सोलर पैनल इंडिश्टी के रूप में कैसे काम करने का मौका मिले तो उसमें जो हम लोग ने उनको प्रिसिचर दिया, फिर हमारा ये प्रयास है कि जो जितने 1100 बच्चों को पूरे हमारे 1100 बच्चों को या तो हम उनको कंपनी में अच्छे सच्छा प्लेस्मेंट करा दें और या फिर उनको हम उनका खुद का स्टार्ट अप शुरू कराए चाहे हो उनका सॉलर के फिल्ड में हो या उनका खुद का होटल हो या इसके लिए जो गवेंट की बहुत सारी स्कीम्स हैं उसमें हम लोग PM सुनिधी योजना के अंतरगत छोटे से लोन 10,000 रुपे से लेके जो अन्य सोरजगार योजना के अंतरगत लोन है इसमें 10,000 रु स्टार्ट अप सुरू हो जाएं कई बार बैंकर्स बड़ी दिक्कत करते हैं बैंक्स खाथ करके वहां के ज़दिकारी हैं लोन नहीं देते आपको धंकाना भी पड़ा था बीच में धंकाना क्या हमने तो विसुद्ध एक साल पहले की घटना है कि हमारे जो कुछ ऐसी मैला स्टो ने दी योजना कि अंतरगत क्योंकि इसमें जो स्कीम है मानिक प्रदानमती जी की वड़ी मैत्वाकांच्छी स्कीम है और उसमें कोई भी ब्याज नहीं देना पड़ता और 10,000 रुपे का उनको हर तरीके से फ्री लोन मिलता है जो 9 महीने में चुका नहीं होता है पहुत ही वालियर नीचे स्थिती में था तो फिर उसका काराण जो हमने पता किया तो बैंकर्स काफी ना टक कर रहे थे असयोग कर रहे थे नहीं दे रहे थे तो हमने फिर पहले तो पुलाइटली सबसे निवेदन किया मीटिंग बलाई नहीं हो पाया तो फिर एक यही समझ म उनको इस वात का मोटिवेट किया कि और समझाने की भी कोशिस थी हमारी हर बैंकर्स के पास जाके कि यह दस यार रुपे का रिन जो है छोटे गरीब लोग जो कि दो रुपे से लेके पांच रुपे सेकड़ा तक का उनका अपने काम करने के लिए ब्याद पे मिलता है अग आज भी दूसरा इस्थान बनाया हुआ है वाद्विदेश का इस्थान मद्प्रिदेश का इस्थान 50.000 रुपे के लिए दूसरा है प्रथम इस्थान है और पूरे देश में और गालियन नगर निगम दूसरे इस्थान पर है यह आज भी यह लगाता है हम लोग एक सो एक लोगों को 50.000 रुपे का लोन दे चुके हैं यह अपने हासिल कर ली आप आपके कमिशनर साफ किशुर क करते हैं जिसका यह परिदाम सामया है लेकिन बेंकर्स को दिख्वत क्या पी वह लुग है थोड़ा मलब उनको बैंकिंग बिहिएवियर के वारे में मालूम नहीं होता है तो उनको लगता है कि हमारे उपर एक्स्टा बर्डन आ गया उनका भी स्टाफ कुछ कम है यह समझ म मैं आती है लेकिन मुझे लगता कि मैं मेरा प्यास रहता है कि मैं केबल अपने उफ बॉर्किंग ऑफ ऑवर के आलावा भी मैं इसके लिए काम करता हूं कि बेंकर्स ये प्रॉब्लम है और जो लेने वाला है जिसके लिए पूरी जोजना है जिसके लिए प्लानिक है मैंने नरेन्पी साब से लेकिए शिवरा सिंग साफ अब Iron और Efendimiz जिसके लिए बीरा वां साब सारी जोजना है नियुआ निकल के दिरका Україarnya के लिए आप बिल्कुल ठीक है, मैंने अपने जो हमारा UAD है, नगरी प्रिशाशनायक में भी लिखा इसके लिए, उनके प्रैक्रिकल प्राब्लम बताई कि यहां पर बैंकर्स हमारे कॉपरेट नहीं कर रहे हैं, तो वहां पर भी SLVC की बैठक ली गई है, उन्होंने जो इस्टेट लेव से भी लगातार इसके निर्देश जारी किये जा रहे हैं, कि बैंकर्स को कहा जा रहा है कि यह PM सोनदी की सबसे माननी प्रतामदी की सबसे महत्वागांची योजना है, तो उस पे फोकस करें, अभी एक प्रिशिचर कारिकरम हुआ था, तो सहयोग से मुझे गर्वेंट ऑफ इंडिया के कुछ ऑफिशल से मिलने का मौका भी मिला था, उनने इस बात पर भी चर्चा हुई, डिस्कसन हुआ था, उनने भी कहा कि नए बैंकर्स को कुछ प्राब्लम होती है, गर्वेंट ऑफ इंडिया लेविल से भी लगातार उनको निर्देशित किय जा रहा है कि इस योजनाओं में जितने भी विरोजगार से संबंधित योजना है, या लोन देने की योजना है, उनके अधिक से अधिक प्राइटी बेसित पे कार करें, गर्वेंट ऑफ इंडिया के हमेशा से खेर निर्देश रहे हैं, लेकि कुछ प्रैक्टिकल जन्तवितेयों से समन में ज्यादा होता है, हम ज्यादा बात समझते हैं, गर्मेंट जो बेंकर्ष हैं उनका अपना एक अलग औरा होता है, तो वह उनको ज्यादा पुब्लिक लाइविल्टी के बारे में एतना इवेर नहीं रहते, तो हम लोका फिर प्बिलिक से डे टो ड का टच रहता है इसके विजे से हम लोग को यह टास्क भी इसलिए जाता है कि हम यह पूरे टार्गेट का टार्गेट है कि ज्यादा सी ज्यादा लोग को रोजगार मिले उसके लिए उसके लिए उसके लिए त्यास कर रहे हैं थोड़ी थोड़ी सी कहीं तकलीफ हैं तो उसमे में वो मद्यस की भूमी का निवाते हैं, रोजगार, व्यापार, नगर निगम किस तरह से मदद कर रहा है, नगरी निकाय किस तरह से मदद करें, इस पर हम सर्चा कि इस दौर को जारी रखेंगे, फिला लेते हैं चुटा सब्रे, अच्छा, मस्ती और मुझसे, कौन कहता है, पनीर सीधा साधा होता है, ये ना तो सीधा है, ना साधा, चटपटा है, नया मिल्क मैजिक हेल्दी क्यूब बाइट्स, स्पाइस इंफ्यूज पनीर, खाओ कभी भी, कहीं भी, मिल्क मैजिक हेल्दी क्यूब बाइट्स, पनीर प ब्रिक के बाद आपका स्वागात है मेरे साथ गॉलियर मेगरमेगम के आपर आयुक्त मुकल गुपता जी है। मुकल जी, आपने बालाघाट में, शाजापूर में, बोपाल में, कई जगे आपने काम किया, भिंड में, दतिया में, एक सबसे ज़्याद आपकी चर्चा हुई बुजर्गों को उनका हग दिलाने के लिए, उसकी शुड़ात भी बोपाल से ही हुई जी हुई जी, बिल्कु संपत्यों पर कभजा कर लेते हैं, उनको घर से बेघर कर देते हैं, जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी लगा के कुछ बनाया होता है, ऐसे बुजर्गों के साथ मुकल गुपता साथ खड़े हुए, और उनके हग की लड़ाई लड़ी, और तमाम बच्चों को नसीयते दी, रास्ते पे लाए, जो रास्ते पे नहीं लाए, उनको सीख्चों तक पहुचाए, जिए इल्कुल ठीक बात है, भरण पूशन अदनियम सेंट्रल कमेंट ने 2007 में बना दिया था, और उस समय, चुकि नया एक्ट था, लोगों को उसके बारे में जानकरी नहीं थी, और जब मैंने यहाँ, गोइंद परा, SDM के रूप में जॉइन किया, तो मैंने भी इस एक्ट के स्टेडी की, तो काफी मुझे लगा कि कई के लगाता रहे हैं, जो अपने ही बच्चों से प्रतारित हैं, तो उसमें फिर मैंने काफी रुची भी हुई काम करने का मौका भी मिल और कई लोगों को रहात दी, यह मेरा सौबाग है कि मैं उनको रहात दे पाया, और सेंट्रल गवर्मेंट ने भी इस तरह की कुछ केसिस उसके पास गए होंगे, तो काफी स्ट्रॉंग एक्ट बनाया, और जितना मैं उसमें फिर काम करता रहा, तो लोगों को का काफी इस गवर्मेंट पर विश्वास भी हुआ, खास्तोर से SGM लेविल में कि इस तरह के लोग बार अपनी समस्यां लेके आने लगे, और बोपाल में मुझे इस तरह की समस्यां को जादा ही मिले, साथ यहाँ पे रिटार्यर्मेंट करमचारी गवर्मेंट ओफिसियल जादा रहते हैं, जो कि अपने रिटार्यर्मेंट के बाद कोई काम नहीं कर पातें, तो पेंसन या जो अनका रिटार्यर्मेंट फंड मिलता है उस पर डिपेंड रहते हैं, तो उसके बाद उनके बच्चे कहीं ना कहीं, या तो बाहर चले जाते हैं, उनको पेच्छ Wenn You पेच्छित चो इसके पीछे पूरा कारण यही है कि यह पूरा बहुतिक बात वाला योग आ गया है और इसमें यूनिक फैमिली जादा हो रही है लोग अपने मिया बीबी अपने बच्चों पर कंसेंट्रेट हो रहे हैं पहले जो हमारी परिवार पुड़ता थी तो उसमें बुजर्गों को आजी भी हमारे ग्रामीर छेत रहे हैं तो उनमें जो बुजर्ग जो कह देते हैं वही बात मानी जाती है और उनका जो आखरी सहिया पर भी पड़ा होता है तो उनसे बिना पूछे कुछ भी नहीं होता और उनको कभी न तो अस्पताल की जरूरत पढ़ती रही और नहीं बात है लेकिन अब चुकि यहां पर भी उसका प्रवाव जैसा जैसा आ रहा है तो वैसा ही यह सरी प्रहिशानिया भी बढ़के आ रही है तो फिर गर्वेंट ओफ हिंडिया ने इसके लिए इसकी ऐसे प्रावधान की आवश्यक्ता समझी पहले भी था भरन पॉर्शन में लेकिन इसके लिए पहले भी प्राविजन थे सिविल उसमें थे सीपीसी में थे लेकिन उसकी सिविल कोर्ट से यह राहत प्राना इतना कठिन हुआ करता है कि वह एक तो बुजर्ग लोग अपने बच्चों की शिकायत करते नहीं कभी भी वह अपने पडोसी से नहीं करते इस्तिती ही होती है अपने भारती संस्क्रती मरता मर जाएगा लेकिन अपने बच्चे की शिकायत नहीं करेगा लेकिन काफी जब इस्तिती खराब हो जाती है तो फिर कहीं ना कहीं जाए और फिर कोर्ट में जाके कहे और उसको तारीक पर तारीक मिले तो उसके जाए उन्ह कई लोग आए जो इंट्रेस्टिंग वाकियात भी हुए यहां पर काफी तो इवन एक मैं आपको बताना चाहूंगा एक तो बेटा ही आया कि साम मैं अपने माता-पिता को बहुत चाहता हूं लेकि मेरी पत्नी से मैं धरता हूं और वो आप ऐसा करिया आप मुझे बुला के पत्नी की सामने बुलाईए मेरे माता-पिता को आवेदन में खुद देके गया और वो फिर ऐसा ही हुआ मैंने उसको बलाके डाटा हो समझाया कि वेटा अपने माबाप की सेवा करो तो फिर वो काफी ऐसी चीज़ें हुए या मैंने काउंसिलिंग भी की ऐसे बच्चों के माबाप की ता कि अगर फैंली कहीं तो बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है कई परकार की समस्यां वहाई सी सुरू हो जाती है अगर समाज तो बच्चों पर बड़ा दुस्प्राव पड़ता है वो भी क्योंकि जो बज़ूर्ग लोग अपने बच्चों पर तो ख्याल और लेकिन जो अपने नाती पोतों का उनकी संसकार में देते हैं, वो कहीं अगर कमी रह जाती है, तो बच्चे या तो समाज विरोधी हो जाते हैं, या उन्हें कुछ अपराधिक प्रविट्टी? समाज में टूटें शुरू हो जाते हैं, दूसरा मसला आपने जो बेरोजगारी वाला मामला है, देश में सबसे बड़ी समस्या है, रोजगार, रोजगार कैसे मिले, और जब रोजगार की बात आती है, तो एक ही, कि ना तो इसके लिवर है, हमारे पास ना प्रिक्षिक्षि विक्ति हैं, कि उनके पास सुचित प्रिक्षिक्षिन हो, तो आप कितने लोगों को एक बार में ट्रिनिंग ली पाते हैं, इसके समझ में जो मत बृदिश सरकार से जो पूरे हर नगरी निकाय को एक कोटा दिया जा रहा है, तो जैसे इस बार का था हमारे ग्वालियर नग सणीधू हमसे उनको चैक करता रहा था कि उनको तू प्रिक्षिक्षण मिले यही काराना को उनका प्रिक्षिक्ष्ण मिला तो औरू हमने 500 बच्चों का वो रखा था व्प्लेसमेंट के लिए उस दिन तो उसमे से 75 बच्चों को नणे ले लिया चूकि 26 खुद का श्टाल शुरूर करना चाहते थे उसी फील्ड में जिसमें उन्होंने पर से छंड लिया था जिन भी फील्ड थी तो उन्होंने 26 बच्छों ने तो मना कर दिया था कि मैं खुद का स्टार्ट्राप सुरूर कर रहा हूं 75 बच्छों को मिल गया था 55 को नेस्ट फेस में हम अपने दूस सबसे बड़ी चीजा अगर देखा जाए तो मैं जो नगनिगम है वो आम आदमी की छोटी सी छोटी समस्या अगर उसके घर की नाली बात्रूम की नाली अगर रुक जाती है तो उसकर नगनिगम का ही वार्ड ओफिसर याद आता है और कर भी पाता है इसके अलावा वहां से लेके मैं समझता हूँ अगर कहीं भी किसी भी शहर में कोई प्रसाशन होता है तब सबसे पहले नगनिगमी होता है साफ सफाई विजली तो इतनी अथा चीजें होती है ये बात भी आती है कि नगनिगम के पैसा नहीं है हाँ ये भी एक पॉइंट रहता है कि जनरली क्या हो कृटर निर्णानों something में संकोच होता है चाहे वह जल करमाफी के संब्ध में हो सभी चाहते हैं कि मालज़ी होग्इस करना पड़ते है हमारी उससे के लिगा आप ऐसा सारी शिजा नहीं हो सकति ना चुकि हमारे लोगता अंतरे प्रशाद्फ पर जाता नत देश कोस्च भी таких अंट रहती है उत्व जरूरत जो सही हुआ trazit हैं सारी चीजह हैं ऐसा नहीं है मैं अभी ग्लाया नगनिगयम में गया था तो एक वक्ती पे 40 लाख इंच तीस लाख रुपे का जोड़ा हुआ होता सब्सक्ता जिला प्रशासन बड़ा के लिए त्यूकि ऊथे लाइविल्टी नहीं होती डारेक्ट चाहें मैं SDM हो चाहें कलेक्टर हो तैसिलदार हो तो जनप्रिदिनियों से उतना साफका नहीं रहता है वह अलग प्रशाशक की भूमिका में रहते हैं निगम में जो इतने भी ऑफिसर्स काम करते हैं उसके हमलों के हैड जो होते हैं जन लेकिन आपने बुजर्गों को निया देदाने के लिए जो काम किया और रुजगार के लिए आप जिस तरह के काम कर रहें मुझे लगता है इस तरह के प्रयासों की समाज को बहुत ज्यादा आफशक्ता है ताकि समाज में अमन चेंद और शान्ती बनी रहे आप ख़बरें जो आपके काम की है वो ख़बरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विशलेशा हम करते हैं सट्यका अनवेशा तखलनी उस आपके ख़बरें आप देख रहे हैं तखलनी उस